Welcome friend, my name is Mohammad Ashraf और आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Asraf tech पर। फ्रेंड, कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिस पे मैंने बताया था WhatsApp पे आने वाला मैसेज किस तरह आप अपने फ़ोन से पढ़वा सकते हो। जिस वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा व्यू है, काफ़ी ज़्यादा लाइक और कमेंट आप सभी को देखने को मिला है। उनमें से कुछ लोगों का ये प्रॉब्लम आ रही थी कि उनको जो सैमसंग का फ़ोन है वो सैमसंग का फ़ोन पे वो ट्रिक वर्क नहीं कर रहा था। मैंने जो प्रोसेस बताया था वो प्रोसेस को आप सैमसंग के फ़ोन पे अगर वर्क नहीं कर पा रहे हो, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक आसान और जेन्युइन तरीका बताऊंगा जिस प्रोसेस को अगर आप यूज करोगे काफ़ी आसानी के साथ आपके फ़ोन पे कहीं से भी कोई सा भी मैसेज आए उस मैसेज को आप काफ़ी आसानी से अपने फ़ोन से ही पढ़वा सकते हो, चाहे आपके पास कोई सा भी फ़ोन हो। मैं आज खास करके सैमसंग फ़ोन के लिए ये सेटिंग को दिखलाने वाला हूँ। तो जितने भी सैमसंग यूज़र हैं इस वीडियो को देखकर आप अपने फ़ोन पर यह सेटिंग को अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको इस वीडियो को एक लाइक कर देना है। लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके पास कोई सा भी सैमसंग का फ़ोन हो उस फ़ोन को लेना है। सिंपली आपको अपना सेटिंग को ओपन करना है। जैसे कि यहाँ से मैं नोटिफिकेशन से अपना सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक सर्च बार देखने को मिल रहा होगा। सिंपली आपको सर्च पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है एक्सेसिबिलिटी। इसको आपको लिखकर सर्च करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऊपर में ही आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे एक्सेसिबिलिटी का। सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर आप क्लिक करने के साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन जो है वो खुल के आ चुका है। तो आपको क्या करना है, सिंपली स्क्रॉल डाउन कर कर नीचे जाना है और यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख पा रहे होंगे सिलेक्ट टू स्पीक। ये जो ऑप्शन यहाँ पे ऑफ किया हुआ है सिलेक्ट टू स्पीक, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से ऑन कर देंगे। यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस आएगा। सिंपली आपको ओके कर देना है और ये जो ऑप्शन है आपके फ़ोन पे अलाउ हो जाएगा। अब आप अपने फ़ोन पे आने वाला किसी भी मैसेज को अपने फ़ोन से ही पढ़वा सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक आपको स्पेशल बटन यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो इसे किस तरह यूज करना है, सिंपली अगर आपको कोई WhatsApp पे मैसेज करता है उस मैसेज को आप पढ़ना नहीं चाहते, आप चाहते हो WhatsApp वो मैसेज खुद ही आपको पढ़ के सुनाए, आपका जो फ़ोन है आपका मैसेज खुद ही पढ़ के सुनाए, सिंपली इस बटन पर आपको क्लिक करना है और उस मैसेज को कुछ इस तरह से आपको सिलेक्ट कर देना है।
When select to speak is on, you can tap specific items on your screen to hear them read aloud.
जो भी मैसेज यहाँ पे रहेगा वो आपका फ़ोन खुद ही पढ़कर सुनाने लगेगा।
First, tap the icon. Then you can Tap a specific item, like text or an image. Drag your finger across the screen to select multiple items. Tap the play button to hear everything.
तो दोस्तों आपने देखा, मैंने बस एक सेटिंग को यहाँ पर अप्लाई किया। सेटिंग को अप्लाई करने के बाद मेरा जो फ़ोन है वो मेरे मैसेज को खुद ही पढ़कर सुनाने लगा है। ये स्क्रीन पे लिखा हुआ जो भी कुछ था वो यहाँ पर पढ़कर सुनाने लगा। अगर आप भी WhatsApp पे कोई मैसेज करता है तो उस मैसेज को आप नहीं पढ़ते, उस मैसेज को आप चाहते हो कोई आपको पढ़ के सुनाए, लाइक आपका फ़ोन वो पढ़ के सुनाए, इस सेटिंग को आप अपने सैमसंग फ़ोन पर अप्लाई कर लें, आपका जो मैसेज है आपका फ़ोन खुद ही पढ़कर सुनाने लगेगा। I hope आप सभी को समझ में आई होगी। फ्रेंड अगर आपको आज का video थोड़ा सा भी पसंद आया है, video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बतलाएं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले किसी video पे।